हेलो स्टूडेंट्स, आज यूनिट्स एंड मेजरमेंट का सेकंड लेक्चर है और इस सेकंड लेक्चर में हम लोग टाइप्स ऑफ डायमेंशन पढ़ेंगे। टाइप्स ऑफ डायमेंशन का मतलब है कि डायमेंशन पे बेस्ड, एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशन, उस पे बेस्ड किस टाइप के न्यूमेरिकल्स आते हैं। कल के लेक्चर में हम लोगों ने, लेक्चर वन में हम लोगों ने डायमेंशन पढ़ा था कि डायमेंशन क्या होता है। तो आज इस लेक्चर में हम लोग एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशंस के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So welcome to me and math, और शुरू करते हैं। Application of dimension. Application of dimension, तो इसमें जो फर्स्ट हमारा टाइप है वो है यूनिट कन्वर्जन, यानी कि एमकेएस सिस्टम से सीजीएस सिस्टम में कन्वर्ट करना, या सीजीएस से एफपीएस में, या एफपीएस से एमकेएस में। तो इस तरीके से यूनिट कन्वर्जन करना कैसे करते हैं? एक फॉर्मूला है केवल N one U one is equal to N two U two. अब एन वन क्या है, यू वन क्या है, एन टू क्या है, यू टू क्या है, ये देखते हैं। एन वन हमारी है नॉन न्यूमेरिकल वैल्यू, एन टू क्या है, अननोन न्यूमेरिकल वैल्यू जो हमको निकालनी है। अच्छा, यू वन क्या है, डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटी, और यू टू क्या है, ये भी वही है, क्योंकि अगर मान लेते हैं कि स्पीड की, स्पीड की डायमेंशन हमारी, स्पीड की हमको यूनिट, यूनिट कन्वर्जन करनी है, मतलब किलोमीटर पर आवर में दिया है, मीटर पर सेकंड में चेंज करना है, तो क्या होगा, अब जो स्पीड है वो तो वही रहेगी ना, केवल चेंज क्या होगा, चेंज होगा उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू। तो डायमेंशन दोनों के लिए वही है, सेम, ठीक है। तो इसको यूज करते हैं, यूज करेंगे तब ज्यादा समझ आएगा।
इस बार तो, इस बार सारे बच्चों की बिल्कुल बल्ले बल्ले है, बल्ले बल्ले इन सेंस बच्चों को स्कूल जाना नहीं है, घर में बैठ के करना है। कई कई तो हो सकता है सो के उठते हो और सीधा शर्ट पहनी बैठ गए कि हाँ शर्ट, स्कूल की शर्ट पहन ली कि हाँ मैं जो है ना बहुत ओबीडियंट बच्चा हूँ। चलो, तो जी की वैल्यू कितनी होती है? 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसको हमें कन्वर्ट करनी है, convert it in CGS system. ठीक है, अब देखो कैसे करते हैं। हमारे पास एन वन क्या हो गया, 9.8 नोन है ये। अच्छा, you one क्या है? अब you one ये किसकी है? Acceleration due to gravity. Acceleration की डायमेंशन क्या होगी? अच्छा, एक चीज और है, अगर आपको मान लो कि याद नहीं है कि इसकी डायमेंशन क्या है तो क्या करेंगे, देखो इसकी जो यूनिट दी है ना, यहां से डायमेंशन निकाल सकते हैं। कैसे? मीटर की क्या होती है, एल लेंथ का है, और एस किसका है, टाइम का, तो हो गया टी, और अपॉन लिखा है तो टू, और अपॉन हटा देंगे तो माइनस टू, यही तो होगा। तो ये हमारी you one की डायमेंशन हो गई। You one है तो एल वन टी वन कर दो। You to क्या होगा, you to भी तो यही होगा, क्योंकि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो वही रहेगा, बस चेंज होगी इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू, यानी 9.8 की कुछ और आ जाएगा, मीटर पर सेकंड स्क्वायर की जगह सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर आ जाएगा। तो L two T two minus two और एन टू हमको निकालना है। ठीक है, कैसे निकालेंगे इधर देखते हैं। अब देखो N one U one is equal to N two U two. N one की वैल्यू रख दो 9.8, you one की वैल्यू रख दो L one T one minus two, N two की वैल्यू निकालनी है और इसकी L two T two power minus two. अच्छा, एन टू को एक तरफ रखो, बाकी सबको इधर भेज दो। 9.8 L one T one minus two upon L two T two minus two. ठीक है, होगा कि नहीं होगा? होगा ना। चलो आगे देखो, 9.8 और इसको हमने किया L one upon L one, इसको किया T one to the power minus two upon T to the power minus two. अच्छा, इसको हम लोग ऐसे कर सकते हैं क्या, इसको होल पावर लिख दो माइनस टू, कर सकते हैं। अच्छा, इसको क्या हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं, इधर वाले को हम हटा देते हैं, ठीक है, तो, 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 तो हटा दिया इसको, ठीक है। अब देखते हैं, तो N two is equal to nine point eight और ये L one upon L two. अब ये T one upon T two की पावर माइनस टू है, तो इसको हम लोग ऐसे कर दें, माइनस टू को प्लस टू में कन्वर्ट करने के लिए इसको रेसिप्रोकल कर दिया। T one upon T two था, T two upon T one कर दिया तो माइनस टू से टू हो गया with the rule of exponents. अच्छा, अब हम लोग कन्वर्ट करते हैं। एल वन किस में दिया है, एल वन का मतलब जो हमें कोई चीज दी थी, एल वन किस में दिया था, जी की वैल्यू दे रखी थी, इधर लिख देते हैं, जी की वैल्यू दे रखी थी 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो एल वन हमको किस में दिया है, मीटर में। चेंज किसमें करना है हमको, चेंज करना है हमको सीजीएस सिस्टम में, यानी कि सेंटीमीटर, ग्राम और सेकंड। तो एल टू की जगह हम लोग क्या कर देंगे, यहाँ सेंटीमीटर रखेंगे, टी टू की जगह सेकंड, इसकी जगह भी सेकंड। अच्छा, अब मीटर और सेंटीमीटर, या तो सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लो या तो मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लो, जो आपको इजी लगे वो कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर एक ही आना चाहिए। आएगा, आना चाहिए नहीं, आएगा। तो 1 metre is equal to 100 centimetre और ये सेंटीमीटर, ये और ये कैंसिल, तो 1 का स्क्वायर क्या आएगा, 1 ही आएगा भैया, और क्या आएगा, ये कैंसिल कर दिया। तो N two is equal to क्या हो गया, nine point eight into hundred, यानी कि 980 सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर क्या आएगा। ठीक है, कन्वर्ट हो गई, आया मजा। तो दूसरा क्वेश्चन करें, चलो भैया दूसरा क्वेश्चन करते हैं। देखो, अगर फिजिक्स पढ़नी है, मैथ्स पढ़नी है, केमिस्ट्री पढ़नी है, अब कुछ कहोगे कि क्या दूसरे सब्जेक्ट नहीं पढ़ेंगे क्या सर, मतलब आप जो पढ़ा रहे हो वही पढ़ें बस, नहीं, जो भी पढ़ना है, अगर मज़ा लेके नहीं पढ़ोगे तो सजा बन जाएगी पढ़ाई। इसलिए इन्वॉल्व होके पढ़ो, मज़ा लेके पढ़ो। चलो अब डेंसिटी वाला देखते हैं। चलो यहाँ लिखते हैं किनारे, क्योंकि बीच में फिर हमें लिखना रहता है। डेंसिटी जो है दे रखी है किसी की 13.6 केजी पर मीटर क्यूब, तो हमको इसे सीजीएस सिस्टम में कन्वर्ट करना है। अब समझ लोगे ना कि कन्वर्ट करना है, लिख दें, लिखवा के ही मानोगे। Convert it in CGS system. अच्छा, तो कैसे करें, वीडियो को पॉज करो और ट्राई करो, फटाफट ट्राई करो, ट्राई करो, ट्राई करो, ट्राई करो।
देखो ट्राई करने में क्या होता है। ट्राई बॉल समझ के मत कर लेना कि जो बचपन में खेलते थे ना कि बॉल फेंकी आउट हो गए, वो ट्राई बॉल। अच्छा फेंकने वाला भी बड़ा चालाक हो, हो गया था फिर, तो छोटे में फेंकने वाला भी बड़ा चालाक हो गया था। वो कहता ट्राई बॉल, वो वहाँ फेंक देता, लो ट्राई बॉल जाओ वहाँ जाके मारो। डी जो है डेंसिटी दे रखी है 13.6 केजी पर मीटर क्यूब, इसको सेंटीमीटर पर, सॉरी सेंटीमीटर नहीं, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है। कुछ भी निकलता है मुंह से, कुछ भी। तो, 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 तो फटाफट फटाफट फटाफट। चलो अब आती है हमारी बारी, देखते हैं क्या किया आप लोगों ने। देखो डी की वैल्यू इतनी दी है, अब अगर डेंसिटी की वेलोसिटी नहीं आती तो यूनिट जो लिखी है उसी से निकाल लेंगे। डेंसिटी की पहले एन वन लिख लो, एन वन क्या है, एन वन हमारा है thirteen point six U one, तो के जी किसकी होती है, मास की, तो कैपिटल एम, और अपॉन एम किसकी होती है, लेंथ की, यानी कि एल क्यूब, ठीक है, इसको एल क्यूब यहां लिख दिया। तो क्या बन जाएगा ये, इसको हम लोग करेंगे तो एम एल माइनस थ्री बन जाएगा। तो ये डेंसिटी की हमारी, अ, डायमेंशन हो गई, इसको हटा देते हैं। एन टू हमको निकालना है, अच्छा you one है तो वन वन और you to है तो M two L two minus three. तो कैसे करेंगे, N one U one is equal to N two U two, ठीक है। तो एन वन की वैल्यू हमारे पास में है thirteen point six into M one L one minus three is equal to N two M two L two minus three. N two को एक तरफ फेंको, बाकी दूसरे को दूसरी तरफ फेंको। तो फेंक फेंक के ये एक दूसरे के कैसे अरेंज हो गए, M one upon M two और L one upon L two. अच्छा माइनस थ्री ये भी है, माइनस थ्री ये भी है, तो फिर होल पावर कर देते हैं, ठीक है, होल पावर कर दी। अरे वही सिस्टम है जैसे स्कूल में होता था ना, मेरे पास भी तेरे पास भी, आप मिल बैठ के खाते हैं, वही सिस्टम है, इसके पास भी इसके पास भी, होल पावर कर दी। अच्छा 13.6 ये हो गया एम वन, ये हो गया एम टू, ये हो गया। अब इसको हम लोग चेंज कर देते हैं, L two upon L one कर देते हैं, तो ये हमारा पॉजिटिव एक्सपोनेंट बन जाएगा। तो N two is equal to thirteen point six M one upon M two and L two upon L one का क्यूब। तो 13.6 एम वन किसमें दिया था, केजी में, एम टू किसमें निकालना था हमें, ग्राम में, एल टू किसमें निकालना है हमको, सेंटीमीटर में, और एल वन किसमें दिया है, मीटर में। तो 13.6 केजी को चेंज कर लो 1000 ग्राम में, नीचे ग्राम आ गया। सेंटीमीटर को किसमें चेंज करेंगे, किसी में नहीं। मीटर को 100 centimetre cube, centimetre centimetre cut गया, ग्राम से ग्राम कट गया। Then 13.6 into thousand one upon, अच्छा ये ten to the power two है, ten to the power two का क्यूब करेंगे ten to the power six आ जाएगा। और इस थाउजेंड को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं ten to the power three. तो ये कितना हो गया, thirteen point six into ten to the power minus three gram per centimetre cube. चलो आंसर चेक करो। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन में अब देखो स्पीड, मान लेते हैं किसी की स्पीड दी है, क्या दी है, अच्छा स्पीड, स्पीड वाला तो कर लोगे, एक अच्छा सा क्वेश्चन देते हैं। वन अर्ग को कन्वर्ट करना है वन जूल में, ये क्या चीज आ गई, देखो जूल किसकी यूनिट होती है, वर्क की, एनर्जी की, ठीक है, तो अर्ग भी होगी। अब ये होगी किसमें, लेकिन ये होगी सीजीएस सिस्टम में और ये है एमकेएस सिस्टम में, समझे। तो अब देखो अर्ग को हमको चेंज करना है जूल में, आपकी सीजीएस सिस्टम में दिया है और एमकेएस में चेंज करना है, तो हम लोग यहाँ लिख लेते हैं क्या, एन वन की वैल्यू, एन वन क्या, एन वन दिया है वन, नहीं एन वन दिया है वन, बिल्कुल वन अर्ग। You one अब किसकी है ये, वर्क की, वर्क की। अब इसको क्योंकि इसके यूनिट देख के नहीं निकाल सकते क्योंकि ये तो डायरेक्ट यूनिट है। तो वर्क की क्या होती है <clears throat> डायमेंशन याद होनी चाहिए आपको, M L square T minus two, तो M one L one T one. अच्छा देख लो ना कैसे निकलेगी वर्क की। वर्क की क्या होती है, force into D, displacement distance. Force की क्या होती है, एम ए, अच्छा एम की क्या होती है, एम, और ए की क्या होती है, एल टी माइनस टू, और इसकी क्या होती है, एल। तो क्या बन गया, M L square T minus two, बन गया कि नहीं बन गया? ये समझते नहीं हो यार।
अच्छा एन टू हमको निकालना है, ये वन जूल में नहीं जूल में कन्वर्ट करना है, सॉरी पहले दे दी वैल्यू, निकालेंगे क्या। और you to क्या हो जाएगा, you to भी यही हो जाएगा, बस टू लग जाएगा, M two L two square T minus two T two. चलो करते हैं। एन वन, इसको ऐसे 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 दायरा बना देते हैं। N one U one is equal to N two U two. N one की वैल्यू है वन, you one की वैल्यू है हमारी एम वन एल वन, ये जो है ना छोटा एम लग रहा है, बड़ा कर देते हैं, M one L one T one minus two, और इधर एन टू निकालना है, और एम टू, ये कैसा एम बन गया, बड़ा, M two L two square T two minus two, ये स्क्वायर था ना, यहाँ पे स्क्वायर होगा। चलो इसको उधर फेंको, इसको उधर फेंको, तो एन टू की वैल्यू हो गई हमारे पास M one upon M two, L one upon L two, square square था होल कर देते हैं, और T one minus two upon T two minus two, ठीक है, ये माइनस है, तो एन टू की वैल्यू निकालें। अच्छा इसको रीअरेंज करें अगर, देखो पहले तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, और फिर हम लोग अगर इसको चेंज कर दें, टी टू कर दें और टी वन कर दें, तो ये क्या हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो चलो अब देखते हैं, एम वन हमारा दिया है सी जी एस सिस्टम में, यानी कि ग्राम, निकालना किसमें, एम के एस में, यानी किलोग्राम। इधर आते हैं, एल वन दिया है हमको सी जी एस सिस्टम में, यानी सेंटीमीटर, और एल टू निकालना है हमको एम के एस सिस्टम में, यानी कि मीटर। टी टू दिया है हमको, नहीं दिया नहीं है, टी टू निकालना है सेकंड में, और टी वन दिया है हमको सेकंड में, ठीक है। अच्छा इसके ऊपर स्क्वायर लगाओ, तो ये और ये कैंसिल, अब बाकी सबको कैंसिल करना पड़ेगा, तो ग्राम को ऐसी रखो, ये हो गया थाउजेंड ग्राम सेंटीमीटर, ये हो गया हंड्रेड सेंटीमीटर, और ये तो कट गया खैर, और स्क्वायर भी है, तो ये और ये कैंसिल, ये और ये कैंसिल, तो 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 अब देखो ये हो गया ten to the power three into, ये हो गया स्क्वायर लगाया ten to the power four, यानी कि ये हो गया one upon ten to the power seven, यानी कि ten to the power minus seven. इसका मतलब one erg is equal to ten to the power minus seven joule, ये होता है। नई इंफॉर्मेशन मिल गई, मिल गई ना।
ठीक है, तो एक टाइप तो ये हो गया यूनिट कन्वर्जन। तो अब दूसरा टाइप पे आते हैं। दूसरा टाइप क्या है? चेक द फॉर्मूला या कंसिस्टेंसी चेक करना। कंसिस्टेंसी कैसे चेक करेंगे? कोई भी एक फॉर्मूला दिया गया आपको, अब उसको हमको बताना है कि वो करेक्ट है या इनकरेक्ट है। तो एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे W is equal to F into D, छोटा सा फॉर्मूला लिया है, पेपर में नहीं आएगा ऐसा कि एग्जाम में सोचो कि इतना छोटा सा आ जाएगा, वाह मजा आ गया, समझाने के लिए लिया है। तो अब इसमें एल एच एस और आर एच एस, ये हमारा एल एच एस है, ये हमारा आर एच एस है, दोनों तरफ की डायमेंशंस लिखेंगे। दोनों अगर इक्वल आ रही हैं तो करेक्ट है, अगर इक्वल नहीं आ रही हैं तो इनकरेक्ट है। तो W, तो यहां लिखेंगे dimension of L H S. W की डायमेंशन क्या होती है, अभी हम लोग ने देखी थी, M L square T minus two, ठीक है। अब आते हैं dimension of R H S, dimension of R H S. तो एफ की क्या होती है, M L T minus two, और डी की क्या होती है, एल। तो क्या हो गया, M L square T minus two. तो डायमेंशन ऑफ, ये पूरा ही लिख देते हैं, मानोगे नहीं पूरा बिना लिखवाए, dimension of L H S is equal to dimension of R H S, so it is true, correct है ये हमारा, ठीक है। चलो दूसरा करते हैं हम, दूसरा क्वेश्चन करते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन अब कुछ अच्छा सा लेते हैं, जैसे हमको लोग को जो पता नहीं है वो लें, पता तो अभी बहुत सारी चीज़ें नहीं जिसकी डायमेंशन नहीं पता है आपको, तो ऐसा करते हैं हम लोग टॉर्क ही लेते हैं, लेकिन आपको टॉर्क ही नहीं पता होगी फिर, है ना। चलो अच्छा, प्रेशर एफ अपॉन ए, इसकी कंसिस्टेंसी चेक करते हैं। तो dimension of L H S पी है, पी की डायमेंशन क्या होगी? जल्दी जल्दी सोचो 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 सोचो। पी की डायमेंशन, प्रेशर की डायमेंशन क्या होगी? यहाँ पे पी क्या है? यहाँ पी हमारा प्रेशर है, एफ फोर्स है और ए एरिया है। <clears throat> तो प्रेशर की क्या होगी, क्या होगी, क्या होगी, क्या होगी? जल्दी बताओ, जल्दी सोचो, जल्दी सोचो। अरे देखो ना, प्रेशर की क्या होगी ये नहीं पता, कोई बात नहीं। तो इसकी होगी <clears throat> M L minus one T minus two. देखो कैसे फॉर्मूला यही होता है, लेकिन कंसिस्टेंसी चेक कर रहे हैं। अब यहाँ पे देख लो ना, M L T minus two और ए की हो गई एल स्क्वायर, तो ऊपर जाएगा तो क्या बनेगा, M L minus one T minus two बनेगा ना, ठीक है। Dimension of L H S हो गई। <clears throat> अब dimension of R H S, F, F की क्या हो गई, M L T minus two और ए की क्या हो गई, एल स्क्वायर। तो ये क्या हो गया, M L minus one T minus two, यानी कि dimension of L H S is equal to dimension of R H S, ठीक है। तो इसका मतलब ये भी फॉर्मूला हमारा सही है। चलो एनर्जी की देखते हैं, एनर्जी की देखते हैं। तो एनर्जी is equal to क्या होता है? चलो हम लोग एम जी एच ले लेते हैं, या ऐसा करते हैं हाफ एम we square ले लेते हैं, देखना है कि सही है कि गलत। तो सही है या गलत, तो dimension of L H S क्या हो जाएगी एनर्जी की, जो वर्क की होती है M L square T minus two. अच्छा, dimension of R H S क्या हो जाएगा, हाफ तो कांस्टेंट है, इसका तो होगा नहीं कुछ, एम का एम और वी का L T minus one square, तो ये क्या हो गया M L square T minus two, यानी कि dimension of L H S is equal to dimension of R H S, ठीक है। तो ये हमारा इसका मतलब सही है। चलो एक फॉर्मूला और देते हैं जिससे कि जो कि आपको नहीं पता होगा शायद।
F is equal to M V square upon R. अच्छा, इसको ऐसा करते हैं, थोड़ा सा और चेंज करते हैं, M V upon R square, जहां पे F हमारा क्या है, फोर्स, M क्या है, मास, और R क्या है, रेडियस, V क्या है, वेलोसिटी। तो देखें, वीडियो को पॉज करके एक बार पहले खुद भी तो करने की कोशिश करो, देखो जरा आता है कि नहीं, नहीं तो पता चला कि हम केवल कथा सुना रहे हैं और सब कुछ ऊपर से जा रहा है। और भी एक चीज़ होती है, अच्छा, जिस समय टीचर पढ़ाता है उस समय सब कुछ आ जाता है, रिवाइज नहीं करते घर में, फिर क्या होता है, एग्जाम में जब जाते हैं तो सब कुछ सुना सुना लगता है, क्वेश्चन पेपर में देख के सब कुछ सुना सुना लगता है, और थोड़ी ही देर में पेपर में सब कुछ सूना सूना लगता है। चलो अब देखते हैं इसको, dimension of L H S. तो dimension of L H S में एफ की डायमेंशन क्या हो जाएगी, M L T minus two. अच्छा, dimension of R H S देखते हैं क्या है, एम की क्या होगी, एम, वी की क्या होगी, L T minus one, square, square नहीं है, स्क्वायर नीचे है, और आर की होगी एल और ये है स्क्वायर। इसको हमने थोड़ा सा अरेंज किया तो M L minus one T minus one. अब ये एल एच एस और आर एच एस इक्वल नहीं आ रही, then dimension of L H S is not equal to dimension of R H S. इसका मतलब ये फॉर्मूला हमारा रॉन्ग है, ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट टाइप हम लोग जो टाइप बच रहे हैं वो नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। अच्छा एक मिनट, इसमें एक टाइप और है, मतलब टाइप का मतलब क्वेश्चन का, इसी टाइप में मतलब कंसिस्टेंसी चेक करने में एक तरीके क्वेश्चन और आता है, जैसे, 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 जैसे v is equal to U plus A T, मतलब ऐसे इक्वेशन के फॉर्म में आ जाता है। अब इसकी कंसिस्टेंसी चेक करनी है, कैसे करेंगे? देखो इसमें अलग-अलग पार्ट को लेके L H S R H S को हम लोग इक्वल करेंगे। कैसे?
डायमेंशन ऑफ वी क्या है, एल। डायमेंशन ऑफ यू, अच्छा वी यू है क्या, यहाँ पे, यहीं पे लिख देते हैं हम, वी है हमारा वेलोसिटी, यू है हमारी इनिशियल वेलोसिटी और वी फाइनल वेलोसिटी होती है। ए क्या है, एक्सेलरेशन, और टी क्या है, टाइम। अब देखते हैं तो v की क्या हो गई, अरे L क्यों लिखा हमने भाई, v की हो गई एल टी माइनस वन, ठीक है। अब u की क्या होगी, u की भी वेलोसिटी तो है तो एल टी माइनस वन। अच्छा ए टी की क्या है, डायमेंशन ऑफ ए टी, तो ए की हो गई एल टी माइनस टू और टी की टी आएगी, तो ये क्या आ गया एल टी माइनस वन, यानी कि तीनों की डायमेंशन इक्वल है, तीनों की इक्वल है, so this equation is correct. तो जो इक्वेशन फॉर्म में होते हैं उनकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से चेक करते हैं, हर एक पार्ट की अलग-अलग डायमेंशन निकालते हैं और इक्वल होती है तो करेक्ट, अनइक्वल होती है तो इनकरेक्ट। तो ये हमारा, अ, दो टाइप खत्म हो गए। अब दो टाइप और बचे हैं, उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। अच्छा, इससे रिलेटेड जो वर्कशीट है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, तो उसको प्रैक्टिस करिए, तभी आपको नेक्स्ट लेक्चर में मजा आएगा। तब तक के लिए thank you.